हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप लोग Bank Of Baroda में डेबिट कार्ड के लिए फॉर्म भर के अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, आप लोगों का comment आ रहा था, मैंने जो पिछली वीडियो बनाई थी उसमें आप लोग पूछ रहे थे कि Bank Of Baroda में ATM Card का फॉर्म कैसे भरा जाएगा और कैसे आपको उसे जमा करना है, क्या-क्या डॉक्यूमेंट उसके साथ लगेगा। तो आज की वीडियो में मैं आप सबका डाउट क्लियर करने वाला हूं और आपको बताऊंगा कि फॉर्म आपको कहां पर मिलेगा और कैसे आप लोग उसे भर सकते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों करना क्या है, सिंपल सा आपको आ जाना है अपने क्रोम ब्राउज़र या कोई भी ब्राउज़र आप यूज करते होंगे, आपको उसे ओपन कर लेना है और यहाँ पर Bank Of Baroda लिख करके सर्च करना है। तो आपके सामने Bank Of Baroda का ऑफिशियल वेबसाइट आ जाएगा, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर क्लिक करते ही देख सकते हैं आपके सामने वेबसाइट ओपन होकर के आ जाएगा। अब आपको यहाँ से सबसे नीचे चले आना है। नीचे आने के बाद दोस्तों क्या करना है, आपको एक ऑप्शन दिखेगा डाउनलोड फार्म्स, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और देख सकते हैं आपके सामने जो Bank Of Baroda से जितना भी फॉर्म भरा जाता है पूरा आपको यहाँ पर दिख जाएगा। तो आपको यहाँ पर डेबिट ATM Card का फॉर्म मिलेगा, आपको इसे डाउनलोड कर लेना है। तो सिंपल सा आपको डाउनलोड बटन के ऊपर क्लिक करना है और जो फॉर्म है आपके सामने यहाँ पर प्रीव्यू देखने के लिए आ जाएगा। तो आप इस फॉर्म को डाउनलोड कर लीजिएगा। तो यहाँ पर डाउनलोड का आइकन है, मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ और ये जो फॉर्म है वो डाउनलोड हो जाएगा। तो चलिए मैं इसे सेव कर लेता हूँ। आप दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं फॉर्म मेरा ओपन हो चुका है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है, जब फॉर्म सबमिट करेंगे तो फॉर्म आप यहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हो, उसको प्रिंट करवा करके आप अपने घर से ही फॉर्म भर के ले जा करके अपने ब्रांच में जमा कर सकते हैं। और अगर आप बैंक पर जाते हैं तो बैंक पर भी आपको सेम इसी तरीके का एक फॉर्म मिलेगा, तो उसको आपको भरना है। तो भरते टाइम आपको क्या-क्या भरना है मैं आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले आपको आपका अकाउंट टाइप, मतलब आपका अकाउंट किस टाइप का है, करंट है या फिर सेविंग है, तो आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है, आपको यहाँ पर डालना है। तो मान लीजिए आपका सेविंग अकाउंट है तो आप लोग सेविंग डाल दीजिएगा। फिर उसके बाद आपको आपका अकाउंट नंबर डालना है, जो आपका चौदह पंद्रह का अकाउंट नंबर होता है उसको डाल देना है। और उसके बाद दोस्तों ऊपर देख सकते हैं नेम ऑफ ब्रांच, मतलब आपके ब्रांच का क्या नाम है आपको यहाँ पर डालना है साइड में। फिर उसके बाद क्या करना है, I have an ATM card number, मतलब अगर आपका पहले से कोई ATM Card है तो आप उसका नंबर डाल दीजिएगा, अगर नहीं है तो आप इसको ब्लैंक छोड़ दीजिएगा, कोई इशू नहीं है। तो फिर आप देख सकते हैं यहाँ पर नीचे कुछ गाइडलाइंस दिया हुआ है ATM Card यूज करने का, आप लोग इसको अच्छे से रीड कर लीजिएगा। फिर आपको यहाँ पर आपका जो डिटेल है उसको डालने के लिए आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको नेम डालना है, आपका जो फुल नेम रहेगा, नेम और सरनेम दोनों को साथ ही में यहाँ पर लिखना है। फिर उसके बाद आपको डेट ऑफ बर्थ, यहाँ पर D D M M Y Y, मतलब आपका पहले डे रहेगा, फिर मंथ रहेगा, फिर ईयर रहेगा। तो इसको डालने के बाद फिर आपको जेंडर सिलेक्ट करना है, मेल फीमेल।
आप यहाँ पर सिलेक्ट कर लीजिएगा। और उसके बाद क्या करना है, name as required on card, आपके डेबिट कार्ड पर क्या नाम चाहिए आप उसको डाल दीजिएगा। देख सकते हैं नो निक नेम्स, मतलब आपका कोई निक नेम्स है तो वो यहाँ पर एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। तो सबसे अच्छा है कि जो आपका रियल नेम है वही आप लोग यहाँ पर भी डाल दीजिएगा। फिर आपके सामने आएगा रेजिडेंटल एड्रेस का, आपको यहाँ पर रेजिडेंटल एड्रेस डालना है आपका, जो भी आपका आवासीय पता होगा जहाँ पर आप रहते होंगे। फिर आपको यहाँ पर डाल देना है आवासीय पता में, देख सकते हैं दो लाइन मिलेगा आपको। फिर उसके बाद आपका सिटी, सिटी में दोस्तों क्या डालना है, आपके आसपास जो भी फेमस सिटी होगा या फिर आपका जो डिस्ट्रिक्ट है उसको भी डाल सकते हैं, कोई इशू नहीं है इसमें। फिर आपको पिन कोड जो है इसको आपको सही से डालना है, जो आपका एरिया का पिन कोड होगा उसको आप लोग सही से यहाँ पर डाल दीजिएगा। फिर उसके बाद क्या करना है, ऑफिस वाला जो ऑप्शन है इसको आप लोग ब्लैंक छोड़ दीजिएगा, क्योंकि जो एक ही रेजिडेंटल एड्रेस है उसको डालने के बाद आपको ऑफिस एड्रेस डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। फिर आपको यहाँ पर क्या करना है, टेलीफोन नंबर और मोबाइल नंबर, दो ऑप्शन दिख रहा है, तो टेलीफोन नंबर अगर होगा तो आप लोग डाल दीजिएगा, अदरवाइज आप मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी, ये दो चीज़ आपको डालना पड़ेगा। फिर आपको यहाँ पर एड्रेस टाइप सिलेक्ट करना है कि आपका जो एड्रेस है वो किस टाइप का है। अगर ऑफिस है तो ऑफिस वाला डाल दीजिएगा, रेजिडेंट से तो आपको इसको सिलेक्ट कर लेना है। फिर आपको नीचे आना है, देख सकते हैं एप्लीकेंट सिग्नेचर, आपका जो भी बैंक में साइन होगा आपको सेम सिग्नेचर यहाँ पर करना है। अगर आपका जॉइंट अकाउंट है तो आपके जो भी अकाउंट होल्डर होंगे उनको भी यहाँ पर सिग्नेचर करना होगा। फिर आपको ब्रांच कोड डाल करके उसके बाद डेट डाल करके ये दो चीज़ें डाल करके आपको फॉर्म को जमा कर देना है बैंक पर। और आपका जो डेबिट कार्ड है वो अगर आप शहर में रहते हैं तो आपको सात दिन में मिल जाएगा, अगर आप गांव में रहते हैं तो पंद्रह दिन में आपका डेबिट कार्ड आपके एड्रेस पर डिलीवर कर दिया जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों अगर आप लोगों को डेबिट कार्ड फॉर्म भरना है Bank Of Baroda का तो आप लोग बहुत आसानी से भर सकते हैं। और अगर आपको डेबिट कार्ड ऑनलाइन इसको भर के जमा करना है तो उसके ऊपर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना दिया है, आप लोग जा कर के उसको देख सकते हैं। और अगर आप लोग ब्रांच पर जा कर के जमा करना चाहते हैं तो ऐसा फॉर्म सबमिट करके आप लोग बहुत आसानी से जमा कर देंगे और आपका जो डेबिट कार्ड है आपके एड्रेस पर डिलीवर हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक पर। तब तक के लिए टेक केयर।